अधिया अधिया और रूट वन माइनस कोस ए प्लस वन प्लस कोस ए इस इक्वल टू क्या होगा तो यह 101 का कोशिशन है इसका देखे सोल करने का बहुत सिंपल तरीका है इसमें आपको कुछ नहीं करना है जो आप सबसे पहले जो दिया हुआ ओप ठीक है वन माइनस कोस है यहा न चौन सबस्ट ह juda ऐसे हम उसी से ऊपर नीचे दोनों में गुना कऱेंगे जिसे यहां पर देख सकते हैं कि हैं रिख़ता है one PLUS one माइनस कोसे BY one PLUS सोरी one माइनस को से इससे क्या होगा ये इनौन क्या हो जाएगा तो ये बेलू क्या हो ता चेंज नहीं होता तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, दोनों को under root में लिखेंगे, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, दोनों को multiply कर देंगे, जब इसको multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, one minus कोसे का whole square हो जाएगा, plus में नीचे आपका आजाएगा, जब हम नीचे का square करेंगे, यहाँ पर देख वाट में यहाँ पर a minus b, यहाँ लिख सकते हैं, इसको, one, one a square, one क्या हो गया, a square हो गया, और minus का whole square, तो इसको हम लोग भी सकते हैं, a square minus b asquire की तरह, one square minus kot square, तो one square का one ही होता है, तो इस टाइप से लिख सकते हैं, बाद में इसको क्या करना है, इसको change कर देना है, जैसे तो हम जब cross A को जब उस साइड लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा one minus cross A square हो जाएगा तो ये दोनों के जगा हम लोग लिख सकते हैं sine square है तो इसमें क्या करेंगे उसको change कर देंगे तो हम change कर देंगे हो जाएगा sine square फिर नीचे हम लोग क्या करते है whole square है तो यहां से क्या हो जाएगा whole square वाला direct आपका root से बाहर आ जाएगा तो one minus को से और sine square A है तो sine का अगर हम square हटाते हैं ठीक है sine मतलब होता है sine A into sine A तो जब each step से रहे है तो हम लोग क्या कर सकते है under root से एक बाहर आ जाता है यानि क्या हो जाता है sine A तो यहां पर हम लोग क्या लिख दे है sine A लिख दे है यह हो गया sine A उसके बाद क्या करेंगे है हम लोग दोनों को अलग कर देंगे यह one से एक बार sine A को लिख देंगे plus में बीच में जो minus दिया हुआ minus का sine देंगा उपर cos A नीचे sine A फिर क्या करेंगे यहां आपको पता ही होगा कि one minus sorry one by sine A one by sine A क्या होता है one by sine A होता है cos A के और minus का sine minus ही होता और आपको पता होगा cos A बटा sine A क्या होता है कोट A होता है तो यह होगा हमारा answer यानि कि option number B और देंगा आपको पता है